बड़वानी वैक्सीनेशन में अच्छा कार्य करने वाली एएनएम को कलेक्टर ने किया पुरस्कृत। कार्य में लापरवाही बरतने वालों को कलेक्टर ने फिर दी चेतावनी। कार्य के प्रति रहे उधार, अन्यथा होगी कार्रवाई। कलेक्टर शिवराज सिंह वर्मा ने आज वैक्सीनेशन के कार्य में अच्छा काम करने वाली पाँच एएनएम को ग्यारह सौ ग्यारह सौ रुपये का नगद पुरस्कार दिया। साथ ही उन्होंने कहा कि जो कार्य के प्रति गंभीर हैं, ऐसे कर्मचारियों को चिन्हित किया जा रहा है और उन्हें भी पुरस्कृत किया जाएगा। साथ ही उन्होंने कार्य के प्रति लापरवाही बरतने वाले लोगों को सख्त चेतावनी दी है कि वह अभी भी अपने कार्य के प्रति गंभीर हो जाएं, अन्यथा उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। बड़वानी स्वच्छता सर्वेक्षण में बड़वानी शहर को स्वच्छ शहरों की प्रदेश स्तरीय रैंकिंग में ग्यारहवीं रैंक मिली है। वहीं वेस्ट जोन में तिरतालीसवीं रैंकिंग हासिल हुई है। नगरपालिका के सीएमओ कुशल सिंह डुडवे ने जानकारी देते हुए बताया कि इस बार स्वच्छता सर्वेक्षण में पचास हजार से एक लाख की जनसंख्या वाले 25 बड़े शहरों को चिन्हित किया गया था, जिसमें बड़वानी शहर को मध्य प्रदेश में ग्यारहवीं रैंक मिली है। वहीं वेस्ट जोन में शहर को तिरतालीसवीं रैंक हासिल हुई है। सीएमओ ने कहा कि हमारे द्वारा और अधिक प्रयास कर रैंक बढ़ाई जाएगी और इसकी समीक्षा भी की जाएगी। सेंधवा शहर के पुराना एबी रोड स्थित पशु चिकित्सालय के पास अग्रवाल दूध डेयरी पर गैस टंकी में लगी आग। नगरपालिका के दो फायर ब्रिगेड पहुंचे मौके पर, दमकल कर्मी की सूझबूझ से पाया आग पर काबू। प्राप्त जानकारी के अनुसार अग्रवाल दूध डेयरी पर सतीश अग्रवाल कुछ कार्य कर रहे थे, तभी अचानक गैस टंकी में आग लग गई, जिससे पानी की मोटर सहित कुछ सामान जल गया। आग लगते ही भागकर बाहर आए और नगर पालिका को सूचना दी। सूचना मिलते ही नगर पालिका से दो फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंचे। गैस टंकी में आग लगी देखकर फायर कर्मी दिनेश माली ने टंकी की आग को पानी से बुझाने का प्रयास किया। आग नहीं बुझने पर सूझबूझ दिखाते हुए घर के बाहर रखे गमले को लेकर गए और गमले की मिट्टी से आग पर काबू पाया। दमकल कर्मी की सूझबूझ से एक बड़ा हादसा टल गया, क्योंकि घर में तीन से चार गैस टंकियां पास में ही और भी रखी हुई थी, जिन्हें बाहर निकाला गया। इस दौरान लोगों की मौके पर भीड़ लग गई। आग से ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, परंतु कुछ देर के लिए अफरा तफरी का माहौल बन गया था।
सेंधवा ग्राम पंचायत मोहन पड़ावा के ग्रामीणों ने सेंधवा एसडीएम कार्यालय पहुंचकर ग्राम पंचायत में प्रधानमंत्री कुटीर योजना, शौचालय, सीसी रोड, पंचायत भवन आदि में भ्रष्टाचार की शिकायत को लेकर जांच करने की मांग को लेकर एसडीएम तपस्या परिहार को सौंपा ज्ञापन।
मंगलवार को ग्राम पंचायत मोहन पड़ावा के ग्रामीण पंचायत में हुए विभिन्न निर्माण कार्यों सहित अन्य योजनाओं में ग्राम पंचायत व सरपंच व सचिव द्वारा किए गए भ्रष्टाचार की शिकायत को लेकर एसडीएम कार्यालय पहुँचे और ज्ञापन देकर जाँच कर उचित कार्रवाई की मांग की। ग्रामीण गोविंद डावर ने बताया कि गाँव के सरपंच व सहायक सचिव दोनों पिता पुत्र हैं, दोनों ने भारी भ्रष्टाचार किए हैं। कई लोगों से कुटीर के नाम पर पाँच पाँच हजार के लिए और कुटीर की राशि नहीं डाली। साथ ही शौचालय किसी बनाए किसी के नहीं बनाए, पंचायत भवन भी नहीं बनाया गया, सीसी रोड में गड़बड़ी की है। हम ग्रामीण मांग करते हैं कि सभी विकास कार्यों की उचित जांच कर दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की जाए। धनोरा में बिजली समस्या को लेकर किसानों ने ग्रिड का किया घेराव, अधिकारियों के आश्वासन के बाद माने ग्रामीण। वर्तमान में रबी फसल की बुआई के साथ ही सिंचाई का काम चल रहा है। किसानों ने हजारों रुपए भरकर कृषि कार्य हेतु बिजली कनेक्शन लिया है। शासन द्वारा किसानों को कृषि कार्य के लिए 10 घंटे बिजली दी जाती है, लेकिन पूरे समय बिजली नहीं मिल पाने व वोल्टेज की समस्या को लेकर आज धनोरा के ग्रिड का किसानों ने घेराव कर दिया। साथ ही अधिकारियों से मांग की कि उन्हें कृषि कनेक्शन की 10 घंटे की बिजली पूरी दी जाए, कम वोल्टेज की समस्या को दूर किया जाए। करीब एक से डेढ़ घंटे तक किसानों और बिजली विभाग के अधिकारियों के बीच चर्चा के बाद अधिकारियों से मिले आश्वासन के बाद किसान मान गए। बिजली विभाग के ग्रामीण सहायक यंत्री संजय गुप्ता ने बताया कि किसानों की समस्या का शीघ्र अतिशीघ्र निराकरण करवाया जाएगा। चाचरिया सांसद और पूर्व मंत्री ने हितग्राहियों को किया वन अधिकार पत्रों का वितरण। कलाल समाज धर्मशाला मैदान पर कार्यक्रम का आयोजन कर पात्र हितग्राहियों को वन अधिकार पत्रों का वितरण खरगोन बड़वानी लोकसभा सांसद गजेंद्र सिंह पटेल और पूर्व मंत्री अंतर सिंह के द्वारा किया गया। जनजातीय कार्य विभाग के द्वारा कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें जनपद पंचायत के अंतर्गत करीब 26 ग्राम पंचायतों के 350 से ज्यादा हितग्राहियों को आज वन अधिकार पत्रों का वितरण किया गया। सांसद ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में ही लोगों को अपने हक का अधिकार पत्र मिला है। आदिवासियों की सरकार है जो आदिवासियों के हित के बारे में ही सोचती है। वहीं पूर्व मंत्री अंतर सिंह आर्य ने भी वन अधिकार पत्र नवाड़ के पट्टों के लिए अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में लड़ी गई लड़ाई के बारे में लोगों को अवगत कराया और उन्होंने कहा कि यह भारतीय जनता पार्टी की सरकार है जो लोगों को नवाचार के पट्टे बांट रही है। इस दौरान जनपद पंचायत के सीईओ, तहसीलदार सहित भाजपा कार्यकर्ता नेता मौजूद रहे।